ये सारे आतंकवादी जो हैं ये चुनाव के समय पे ही क्यों पकड़े जाते हैं? अगर किसी भी विपक्ष के नेता को खतरा लगता है तो आप bjp ज्वाइन कर लीजिए, आपके ऊपर कोई खतरा नहीं है। वो कह रहे हैं कि क्यों कर रहे हो शिक्षा स्वास्थ्य पर चर्चा जब मोदी जी भगवान के नाम पर भर रहे हैं पर्चा। चीता कोई मुद्दा नहीं है, जितना बड़ा मुद्दा बेटियों की जलती चिताएं हैं। आपके पत्रकार साथी हैं जिनको दलाल बना रखा है आपने, खरीद रखा है, जो स्विफ्ट से चला करते थे, ऑटो से चला करते थे, आज मर्सिडीज और ऑडी से चल रहे हैं, तो उन्हीं से पूछ लीजिए नाम। देखिए, मैं आपको एक बात बता देता हूँ, सरकार जो है ना, अभी ये हिंदू और मुस्लिम की जो राजनीति आपको देश के अंदर नजर आ रही है, ये अभी और तेजी से नजर आएगी, ठीक है ना। एक और तो मोहन भागवत जो है और bjp जो है वो वोट बटोरने के लिए मदरसों में जाते भी हैं, ठीक है ना, मस्जिदों में भी जाते हैं, हर जगह जाते हैं, प्रधानमंत्री मोदी शेखों के हाथ भी चूमते हैं, लेकिन दूसरी ओर वोट बटोरने के लिए, सिर्फ वोट की राजनीति के लिए इस देश में हिंदू और मुसलमान को आपस में लड़ाया जाता है। इस देश के अंदर हिंदू और मुस्लिम सिर्फ आपस में चुनाव के लिए लड़ते हैं, ये बात ध्यान रखिएगा। और अभी मैं आपको बता दूं कि अभी सारे आतंकवादी हों, पीएफआई वाले हों, चाहे ये आरएसएस वाले, नहीं नहीं आरएसएस वाले तो देशभक्त हैं, जब तक bjp की सरकार है तब तक आरएसएस वाले देशभक्त हैं, बाकी सारे के सारे संगठन जितने भी हैं वो देशद्रोही संगठन हैं। एक बात आप मुझे बताइए, ये सारे आतंकवादी जो हैं ये चुनाव के समय पे ही क्यों पकड़े जाते हैं? चुनाव से पहले या चुनाव के बाद कोई आतंकवादी क्यों नहीं पकड़ा जाता है? इस सवाल का जवाब सरकार दे, सीधे तौर पर दे। दूसरी बात क्या है, ये तमाम मुद्दे इस देश में इसलिए लाए जाते हैं ताकि जो बेटियों के बलात्कार का मुद्दा है उसे छिपा दिया जाए। आप सभी को याद है लखीमपुर के अंदर एक बेटी के साथ बलात्कार हुआ, क्या इंसाफ मिला उसे, क्या कोई बता पाएगा? किसी को भी नहीं पता। मैं एक स-, इतने सारे पत्रकार हैं, मैं आपसे पूछना चाहता हूं एक सवाल, इस देश के अंदर सबसे बड़ा मुद्दा कौन सा था अब तक, जब से मोदी जी आए हैं तब से लेकर अब तक इस देश का सबसे बड़ा मुद्दा कौन सा है, जरा बताएं आप, बताइए। नहीं नहीं बताइए, नहीं मैं आपसे एक पूछना चाहता हूं कि सबसे बड़ा मुद्दा इस टाइम पे कौन सा हुआ है 2014 से अब तक, कौन सा सबसे बड़ा मुद्दा हुआ है बता दीजिए। हाल ही में सबसे बड़ा मुद्दा कौन सा है ये बता दीजिए, कौन सा रहा है बताइए।
महंगाई, बेरोजगारी।
और बताइए सबसे बड़ा मुद्दा कौन सा जिसपे सबसे बड़ा प्रोटेस्ट हुआ हो, मैं उसको लेके पूछ रहा हूं। आपकी नजर में कौन सा सबसे बड़ा मामला हाल ही का है ये बताइए।
किसान आंदोलन।
हम्म।
किसान आंदोलन,
किसान आंदोलन, अंकिता भंडारी, और बताइए, और बताइए, और बताइए।
लखीमपुर कांड, ये कम है क्या कांड?
चीते आए ना,
नहीं नहीं जीते आए, ये कोई कांड है? मैं आपसे पूछ रहा हूँ जिसके ऊपर नहीं मुद्दे, मैंने मैंने आपसे पूछा है कि जो देश के अंदर सबसे बड़ी घटना हुई हो, मैं वो पूछ रहा हूँ, बताइए।
मुद्दा है ना, मुद्दा है। आपने पूछा मुद्दा,
वो मोद, वो अडानी तीसरे नंबर के बन गए धनी आदमी,
घटना हुई है ये सबसे बड़ी।
ये घटना हुई है, ये तो दुर्घटना है, ये तो दुर्घटना है, मैं
ये भी घटना ही है
दो नंबर के आदमी बन चुके हैं।
दुर्घटना की बात नहीं कर रहा हूँ। हाँ देखिए, अब आप सभी लोग देखिए सोच में पड़ गए, क्योंकि इस देश के अंदर हर दिन एक नया मुद्दा आता है, हर दिन एक नया मुद्दा। अभी एक भाई ने बोला पुलवामा, एक भाई बोले अंकिता का मामला, एक भाई बोले हाथरस का मामला, तो एक भाई बता रहे हैं कि क्या कहते हैं कि जो अभी उत्तराखंड में अंकिता मर्डर केस की, तो मतलब इस देश के अंदर रोज डेली कोई नया मुद्दा होता है जिस कारण आम जनता के जो मुद्दे हैं, शिक्षा, स्वास्थ्य, बेरोजगारी, महँगाई, ये कहीं ना कहीं दब चुके हैं। हर दिन इस देश में कोई नया मुद्दा, हिंदू मुसलमान का मुद्दा, कहीं बताया जाता है कि मुसलमान ने ये कर दिया, कहीं बताया जाता है मदरसों में ये होता है। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, देश के अंदर मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद कहाँ से पढ़े थे? मदरसे से पढ़कर निकले थे, लेकिन उन्होंने इस देश को क्या दिया? मिसाइल। लेकिन एक अनपढ़ आदमी जो इस देश के अंदर सिर्फ जहर जहर फैला सकता है, सिर्फ जहर का काम कर सकता है, वो काम इस देश की सरकारें कर रही हैं। देखिए, मैं आपको एक बात बताता हूँ, ना तो मैं कोई पीएफआई का मेंबर हूँ, ठीक है, और ना ही मैंने कभी पीएफआई के अंदर कभी जाकर देखा है कि उसके अंदर क्या है और क्या नहीं है। इस देश के अंदर लाखों करोड़ों संगठन चलते हैं, आप किसी संगठन के ऊपर ऐसे आरोप और प्रत्यारोपण लगाए वो सही नहीं है, क्योंकि हम जानते हैं कि आप इसका इस्तेमाल सिर्फ अपनी चुनावी राजनीति के लिए कर रहे हैं, आप इसका इस्तेमाल सिर्फ वोट बटोरने के लिए कर रहे हैं। आप एक बात मुझे बताइए, आरएसएस आपकी नज़र में, आरएसएस आपकी नज़र में कैसा संगठन है, अच्छा या बुरा, ये बताइए आप मुझे। सामाजिक कार्य कर रहा है तो क्या आप उम्मीद करेंगी कि आपका भाई सुबह सुबह लट उठाकर सुबह सुबह पहुंचे शाखा करने? आपका भाई सामाजिक कार्य नहीं करेगा? सारा सामाजिक कार्य करने का ठेका हम लोगों ने ले लिया है। आपका भाई भी कोई सामाजिक कार्य करेगा, नेताओं के बच्चे भी कोई सामाजिक कार्य करें। अमित शाह जी का बेटा जैसा कोई सामाजिक कार्य करेगा या नहीं करेगा? नरेंद्र मोदी जी का हाल ही में आपने एक भाषण सुना होगा जिसके अंदर नरेंद्र मोदी जी बोलते हैं कि हमने इस देश के अंदर जो खेल हैं उससे परिवारवाद को समाप्त कर दिया है। और उधर बैठे जैसा सोच रहे होंगे, पापा से पूछ रहे होंगे कि पापा ये मोदी जी क्या कह रहे हैं, मोदी अंकल क्या कह रहे हैं, तो अमित शाह जी उनको समझाते होंगे कि बेटा भूल गए, मोदी जी जुमला देने में माहिर हैं, वो पंद्रह लाख वाला भी तो जुमला दिया था, वो भी तो मैंने ही आके समाप्त कराया ना, देखा ना मैंने सामने आके बोला कि पंद्रह लाख का जुमला है। तो भैया आपने खेलों से अगर जो समाप्त कर दिया परिवारवाद, तो ये बताइए ना कि अमित शाह जी का बेटा बिना क्रिकेट खेले वो कैसे बन गया भैया जैसा बीसीसीआई के अंदर, ये बताइए ना। कोई गरीब माँ का बेटा तो नहीं बनता। देखिए मैं आपको बता दूं, इस देश के अंदर सुरमा भोपाली जो हैं, सुरमा भोपाली कह रहा हूँ, नरेंद्र मोदी जी जो हैं वो झूठ बोलने में माहिर हैं, आपको पता है उनसे बड़ा तो जुमला कोई फेंकता ही नहीं है। दूसरी बात, गृह मंत्री जी के बेटे का मजाक क्यों नहीं बनेगा? वो गृह मंत्री जी खुद इस देश के लिए एक मजाक हैं, ये मैं आपको बता दूं। वो न्याय की मांग गृह मंत्री लोगों से कहते हैं कि मैं न्याय दिलाऊंगा। अरे भैया आप कौन सा न्याय दिलाएंगे? आप खुद कौन से, आप खुद कौन से दूध के धुले हैं, ये बता दीजिए ना। आज की डेट में अगर किसी के भी ऊपर आरोप और प्रत्यारोपण लगता है और किसी भी नेताओं को, ये जरूरी सूचना ब्रेकिंग न्यूज जो है मैं ये दे रहा हूं देश के नेताओं को स्पेशल, अगर किसी भी विपक्ष के नेता को खतरा लगता है तो आप bjp ज्वाइन कर लीजिए, आपके ऊपर कोई खतरा नहीं है। आप अगर कोई आरोपी हैं तो आप bjp ज्वाइन करिए, आपके ऊपर कोई आरोप नहीं है। वो तो शुक्र है अगर आसाराम ने ये कह दिया ना कि मैं bjp ज्वाइन कर रहा हूं तो ये लोग महिलाओं की सुरक्षा का जिम्मा आसाराम को ही थमा देते, इनका बस नहीं चल रहा। इस देश के अंदर सबसे करप्टेड पार्टी, सबसे ज्यादा दंगे कराने वाली पार्टी सिर्फ एकमात्र भारतीय जनता पार्टी है।
लाखों करोड़ों रुपया सिर्फ चुनावी प्रचार पे खर्च करती है, बाकी ना तो देश के जवान के लिए और ना ही देश के किसान के लिए इनके पास कोई योजना है। अभी आप देख लीजिए, किसान दोबारा से धरना प्रदर्शन करने की लगातार सरकार को चेतावनी दे रहा है, क्योंकि किसान के ऊपर लगे जो तमाम केसेस हैं वो अब तक वापस नहीं हुए। आपने देखा अभी भी किसान जो है कुछ जेल के अंदर पड़े हुए हैं जो आंदोलन के अंदर थे। तो आप एक बात मुझे बताइए कि इस देश के अंदर हम सारे जिंदगी क्या हम लोग इसी चीज़ पर चर्चा करते रहेंगे मंदिर और मस्जिद को लेकर? राम मंदिर का एक बड़ा मसला था, राम मंदिर के मसले का समाधान हुआ तो देश के नौजवानों के बीच एक उम्मीद जगी कि अब मंदिर और मस्जिद का मुद्दा इस देश से समाप्त हुआ है, अब बारी हमारी है। अब बारी इस देश के अंदर महिलाओं के अंदर उम्मीद जगी कि अब बारी हमारी भी है, नौजवान के अंदर उम्मीद जगी कि बारी अब रोजगार की है, बारी अब चर्चा महंगाई की है, अब बारी शिक्षा की है, स्वास्थ्य और बेरोजगारी की है। लेकिन देश के नौजवानों को क्या पता था कि एक बार फिर उनको हिंदू और मुसलमान के नाम पर चूना लगाया जाएगा। इस देश के अंदर आए दिन कोई ना कोई मुद्दा आपको हिंदू मुसलमान के नाम पर सुनने को मिलता है। कभी कोई हिंदू आकर कहता है, हिंदू संगठन आकर कहता है कि इस देश के अंदर मुसलमान जिहादी हैं। अरे भैया, आप एक बात मुझे बताइए, जिस देश को आप हिंदू और मुसलमान के नाम पर बांटने का प्रयास कर रहे हैं, आपने उस देश के इतिहास के बारे में क्या पढ़ा है? मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद इसी देश के मुसलमान थे, ठीक है ना, और उन्होंने इस देश को मिसाइल दी। भारत देश के संविधान निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने देश के अंदर रहने वाले तमाम एक एक नागरिक को, एक एक व्यक्ति को समान राइट और समान अधिकार दिए, जिस कारण आज मोहित शर्मा आपके बीच खड़े होकर बोल पा रहे हैं। नहीं, कोई फर्क नहीं है, कोई फर्क नहीं है, दोनों ही इस देश के नागरिक हैं, दोनों ही इस देश के नागरिक हैं।
कैसे नहीं है? कैसे नहीं है?
ये बताइए ना आप मुझे, क्या फर्क है?
मिसाइल किसने दिया है?
डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने दिया।
आपने मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद कहा है।
अरे भाई, मैं आपको एक बात बोल रहा हूँ, सुन लीजिए ना मेरी बात। आप एक बात मुझे बताइए, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम आज़ाद, ठीक है ना, और मौलाना अब्दुल कलाम, नहीं नहीं, हाँ हाँ सॉरी डॉक्टर, हाँ सॉरी सॉरी मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद और एपीजे अब्दुल कलाम, ठीक है, वो कोई बात नहीं, गलती हो गई।
कैसे आज़ाद कहाँ लगा? मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद के नाम में।
आप ये छोटी मोटी गलतियों को पकड़ रहे हैं, पकड़िए, आपका काम। एक मिनट, आप मुझे ये बताइए, मैंने कोई गलत कह दिया?
नहीं, मैं पकड़ नहीं रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ।
नहीं नहीं, मैं आप, आप मुझे बता क्या रहे हैं?
कि आपने गलत बोला है, मैं ये बता रहा हूँ।
अरे भाई, अब एक, एक सुन लीजिए, मैं मोदी जी की तरह टेली प्रॉम्प्टर में तो देख के बोलता नहीं हूँ, मोदी जी की तरह टेली प्रॉम्प्टर में तो देख के बोलता नहीं हूँ कि मुझसे कोई गलती नहीं होगी, और कोई इतना बड़ा जघन्य अपराध तो कर नहीं दिया मैंने, जो जघन्य अपराध करके बलात्कारी घूम रहे हैं, कभी आपने उनसे पूछा है कि वो बलात्कारी कैसे एमएलए बन जाते हैं? ये बताइए ना, जो तड़ीपार रहते हैं वो कैसे गृह मंत्री बन जाते हैं, उनसे तो नहीं पूछा जाता। इसमें कुछ गलत नहीं है, मैं आपको बता दूं, लेकिन फिर भी जो ये हैं, ये लोग हैं, क्योंकि जब बात नौजवान के शिक्षा, स्वास्थ्य और बेरोजगारी की हो गई तो कहीं ना कहीं जो मोदी जी के पत्रकार हैं उनको भी तो दर्द और तकलीफ होगा। वो कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि क्यों कर रहे हो शिक्षा स्वास्थ्य पे चर्चा, जब मोदी जी भगवान के नाम पर भर रहे हैं पर्चा, तो क्यों हो रही है शिक्षा पे चर्चा?
लेकिन मोहित मोहित जी
आप करिए भगवान पे चर्चा।
amitshah
अरे भैया, वो तो ये तो पता नहीं कि कैसे हत्या हुई है और कैसे नहीं हुई है, और amitshah जी पहुंचे हैं, जब तक मामला हाईलाइट ना हो तो पता कैसे चलेगा कि गृह मंत्री भी जम्मू कश्मीर पहुंचे हैं? ये बताइए ना आप मुझे, आज से पहले जम्मू कश्मीर पहुंचे थे क्या गृह मंत्री जी? जम्मू गए हैं, कश्मीर भी नहीं, जम्मू का। हाँ इंटरनेट तो इस देश के अंदर हर जगह का बंद कर देते हैं, जहाँ प्रधानमंत्री और गृह मंत्री पहुँच जाए, यही इस देश का लोकतंत्र है। और आपको पता भी होगा, अभी आपको पता भी होगा कि देश के पत्रकारों से जो है वो मांगा गया था, क्या कहते हैं उसको, जब हिमाचल में मोदी जी की अभी रैली होने वाली थी हाल में, तो उनसे सर्टिफिकेट मांगा गया था, जो कि बाद में मना कर दिया गया, बाद में मना कर दिया गया, लेकिन पहले उनसे मांगा गया था। मैं आपको बता दूं, तो आप खुद ही सोच लीजिए कि इस देश के अंदर लोकतंत्र बचा ही कहाँ है। देखिए मैं आपको बता दूं, वजह कुछ नहीं है, सिर्फ वोट बटोरने का काम है। एक और तो हिंदू मुसलमान के दंगे होते हैं, दूसरी ओर मस्जिदों का दौरा था। दूसरी बात ये, मोहन भागवत कहीं से गृह मंत्री हैं क्या, या मुख्यमंत्री हैं? कौन है, who is this Mohan Bhagwat? अब आपकी बात ये, आप गलत कर रहे हैं। संगठन तो इस देश में करोड़ों चलते हैं, तो करोड़ों संगठन के लोगों का नाम पूछिए ना भाई। आप करोड़ों संगठनों का नाम पूछिए, उनके करोड़ों संगठन के जो ऑनर है उनका नाम लेकर पूछिए। सिर्फ आप मोहन भागवत, उनकी पार्टी की सर, अरे भाई मेरी बात सुन लीजिए, मोहन भागवत क्या है? आप उनको च-, मैं, मैं आपको एक बात सुन लीजिए, आप लोग उनको जो है हाइप देते हैं, जिस कारण वो लोग बयान देते हैं।
राष्ट्रपिता बता दिया है मौलाना ने इनको राष्ट्रपिता देश का।
जी
राष्ट्रपिता गए हैं।
भाई देखिए, मैंने तो और मेरे, मैंने तो, मेरे को तो स्कूल वाले भी यही पढ़ाते हैं, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी हैं। क्यों खैनी वाले पत्रकार राष्ट्रपिता महात्मा गांधी है ना, या कोई और है? भाई बता दीजिए, कहीं मोदी जी हो आपकी नजर में। अच्छा क्या है और क्या है? राष्ट्र डीसी, राष्ट्र ऋषि, बाप रे बाप।
ऋषि ऋषि। ये मौलाना इलियास ने बोला है जो मदरसे के हैं। मदरसे के
अब मैं आपको सु-, सु-, सुन लीजिए, बिल्कुल बयान दे सकते हैं, बिल्कुल दे सकते हैं। अब भाई मैं आपको एक बात बता दूं, कुछ अगर मौलाना बयान नहीं देंगे तो आप एक बात मुझे बताइए, तो bjp को वोट कैसे मिलेगा? तो भाई कुछ मौलाना तो ऐसे भी हैं। अब आप एक बात बताइए, शाहनवाज हुसैन जो हैं, शाहनवाज हुसैन भी तो bjp में हैं, तो क्या पता उन मौलाना की भी कहीं से राज्यसभा फिक्स हो गई हो, तो बयान देने में कोई आपत्ति नहीं है। मैं आपको एक बात बता दूं कि कौन से हिंदू राष्ट्र की मांग करते हैं आप? जिस हिंदू राष्ट्र के अंदर हिंदू ही सुरक्षित नहीं है, आप उस हिंदू राष्ट्र की बात करते हैं। आप एक बात मुझे बताइए, ये अंकिता का मैटर जो हो, लखीमपुर का मैटर हो, हाथरस का मैटर हो, बेटियों के साथ बलात्कार हो रहे हैं और मांग करते हैं हिंदू राष्ट्र की। आज तक आप मुझे बता दीजिए, अभी किसी नेता को गिरफ्तार करना हो तो रात को 2 बजे सीबीआई और ईडी के लिए कोर्ट के दरवाजे खुलते हैं, लेकिन जब बात बेटियों के इंसाफ और न्याय की हो ना, तो कोर्ट के दरवाजे नहीं खुलते हैं रात में। देखिए पत्रकार महोदय, जब आपका ध्यान कहीं और हो तो मैं क्या कर सकता हूं? मैंने तो स्टार्टिंग ही उससे करी है, मैंने तो स्टार्टिंग ही महिला की सुरक्षा से करी है। जब आपका ध्यान ही ये सोचने में हो कि मोदी जी ने कौन से अच्छे काम करें, तो आप कहाँ से सुनेंगे? आप एक बात मुझे बताइए, महिलाओं की सुरक्षा के लिए मोदी जी कोई ट्वीट डालते हैं क्या?
बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ
हम्म, लेकिन जापान के अंदर कोई दुर्घटना घट जाए, कहीं का कोई मुख्यमंत्री, कहीं का कोई राष्ट्रपति मर जाए, तो मोदी जी तुरंत पहुंचते हैं वहां पर, चाहे वो विदेश का ही क्यों ना हो। लेकिन हिंदुओं के सबसे बड़े गुरु जब आपने देखा कि उनकी अंतिम बार यात्रा निकल रही होती है, उनका निधन हो जाता है, तब मोदी जी ना तो आप उनकी यात्रा में पहुँचते हैं, ठीक है ना? और वैसे बात बात करते हैं हिंदू राष्ट्र की। कैसे हिंदू राष्ट्र की आप मांग कर रहे हैं? हिंदुओं के लिए आज तक हुआ क्या है इस देश के अंदर, ये तो बता दीजिए। सिर्फ हिंदुओं के बच्चों का खून बहा है और कुछ नहीं हुआ इस देश के अंदर।
मोहित भाई सरकार ने केवल।
अब आप एक बात सुन लीजिए ना, अब इस बार पाँच साल अगर रिपीट हो गई तो दोबारा पाँच साल भी तो कुछ ढूँढने के लिए चाहिए ना। तो जैसे ही उन पर से प्रतिबंध हटाएँगे फिर एक दो आतंकवादी पकड़ लेंगे। आज तक किसी भी आतंकवादी का बयान सामूहिक किया गया है क्या? यूपी चुनाव से पहले आतंकवादी पकड़े गए थे यूपी के अंदर, क्या हुआ उन आतंकवादियों का? ये आतंकवादी आते कहाँ से हैं? और आतंकवादी अगर देश के अंदर आते हैं तो चुनाव के समय पे ही क्यों पकड़े जाते हैं? क्या लेटर लिख देते हैं आतंकवादी चुनाव से आने से पहले कि मैं यहाँ छिपा हुआ हूँ, आके तुरंत पकड़ लो? गुजरात का चुनाव है, हिमाचल का भी चुनाव है, अगर चुनाव जीतना है तो मुझे आके पकड़ लो। तो मैं आपको बता दूँ, सिर्फ चुनाव जीतने के लिए, और अभी तो आपको हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच अभी चुनाव आने से पहले एक नकली युद्ध भी होगा, जिसमें हिंदुस्तान को पाकिस्तान के नाम पर डराया जाता है और पाकिस्तान को हिंदुस्तान के नाम पर डराया जाता है। ये कोई बड़ी बात नहीं है इस देश के अंदर। नेता शिक्षा, स्वास्थ्य और बेरोजगारी पर कभी चर्चा नहीं कर सकते, ये बात मैं आपको लिखित में दे सकता हूँ। अभी सारे बाग पे नजर रहेगी इनकी, ठीक है ना, सारे बाग पे नजर रहेगी। अरे इतनी आपको नजर रखनी है तो अगर आपने नजर उत्तर प्रदेश में रख ली होती तो आज हमारी बेटियाँ जीवित होती, लेकिन आप तो नजर रखते ही नहीं है। और अगर आप इतनी ही नजर रखते तो किसान के ऊपर गाड़ी नहीं चढ़ाई जाती। आपके सारे नेता, आप अपराधियों की लिस्ट तो उठाइए और उनका आप संबंध मिलाइए, सबका संबंध bjp से ही क्यों निकलता है? सवाल का कोई भी जवाब दे दे भाई।
योगी सरकार
अब सुन लीजिए, एक एक सवाल का मुझे जवाब दीजिए। किसान पे गाड़ी चलाने वाला कौन सी पार्टी से संबंध रखता है, ये बता दीजिए आप मुझे, ठीक है। बलात्कारी कुलदीप सिंह सेंगर कौन सी पार्टी से संबंध रखता था? असम के अंदर चकला चलाने वाला कौन सी पार्टी से संबंध रखता था, ये बताइए ना आप मुझे। आप हर जगह उदयपुर की घटना में वो जो आरोपी हैं वो किससे संबंध रखते थे, कौन सी पार्टी के संबंध रखते थे, किसकी पार्टी के पट्टे पहनकर उनकी फोटो पाई गई, इस सवाल का कोई जवाब देगा क्या? अरे भैया, मोदी जी जो हैं, मोदी जी चीते लाकर, पहले तो चीतों की कोई जरूरत नहीं है, यहाँ बेरोजगारी के कारण नौजवानों की चिता जल रही है, ठीक है ना।
खुशखबरी मिल गई सर चीतों से तो खुशखबरी।
दूसरी बात यह है कि इस देश के अंदर चीतों से बड़ा मुद्दा तो जो बेटियों की चिता जल रही है ना, वो बहुत बड़ा मुद्दा है। चीता कोई मुद्दा नहीं है, जितना बड़ा मुद्दा बेटियों की जलती चिताएँ हैं। इस देश के अंदर जिस प्रकार से बेटियाँ असुरक्षित हैं, वो सरकार के लिए कहीं ना कहीं कब्र खोदने का काम कर रही हैं। दूसरी बात, जितनी भी महिला नेता हैं वो सारी की सारी चुप है। और अभी तो आप देखिएगा, अभी तो आज चार तारीख हो गई है, मैं आपको बता दूँ बीस बाईस दिन पच्चीस दिन बाद, अभी कुछ दिन बाद जो है आप ये समझिएगा, अभी छठ पूजा आने वाली है।
मनोज तिवारी जी नाचते गाते आएँगे इधर उधर से भटकते हुए। मनोज तिवारी जी आकर फिर कहेंगे, जमुना साफ़ नहीं है, जमुना साफ़ नहीं है। पूरे साल इन्हें जमुना की याद नहीं आती, लेकिन अभी छठ पूजा आएगी तो इन्हें जमुना की याद आएगी। अरे अभी छठ पूजा से पहले जमुना साफ़ करा लीजिए ना, क्यों नहीं कराते आप? क्योंकि इनको बिहारियों का भी सिर्फ़ वोट बटोरना है और कुछ नहीं करना। पूरे देश के अंदर सबसे ज़्यादा बिहारी जो हैं वो दिल्ली के अंदर काम करते हैं, मुंबई के अंदर करते हैं।
गुजरात भी है बहुत सारे।
हाँ नहीं नहीं, मैं आपको बताता हूँ, सुन लीजिए। आप देख लीजिए घाटों की क्या हालत है, कितनी बुरी हालत है घाटों की, जाकर देख लीजिए। लेकिन मनोज तिवारी जी आएँगे निकल कर अभी और अब ड्रामा करेंगे थोड़ा बहुत कि घाटों पर सुरक्षा नहीं है, घाटों पर सुरक्षा करो। अरे भैया आप एक बात बताइए, आपकी पार्टी के सात सांसद हैं दिल्ली के अंदर, सात के सात सांसद आपकी पार्टी के हैं। और मनोज तिवारी जी, ये जो मैं बोल रहा हूँ ना, ये कोई मुद्दा नहीं था, लेकिन मैंने इसको एडवांस में इसलिए बोल रहा हूँ कि अगर मनोज तिवारी जी आप ये वीडियो देख रहे हैं ना, तो गलती से भी कान खोल कर सुन लीजिए, गलती से भी बाहर निकलकर छठ पूजा के ऊपर बयान मत दे दीजिएगा कि घाट साफ नहीं है, क्योंकि सरकार आपकी है, दिल्ली में सात सांसद आपके हैं, आपने कुछ नहीं कर रखा है। और अभी देख लीजिएगा कितनी बुरी हालत है जमुना की, जाकर देख लीजिएगा कितनी बुरी हालत हुई पड़ी है। तो आप गलती से भी आकर अगर आपने बयान दिया ना, तो आप समझिएगा खुद ही।
हाँ मोहित
नाम देने का काम का ठेका तो योगी जी ने रखा है, नाम तो वही बदलते हैं, तो हम कैसे नाम बता सकते हैं, ठीक है ना। तो नाम, अरे आम आदमी से नाम मांगे, अब सरकार चीतों के नाम भी मांग रही है।
सरकार ने मांगे नाम आम आदमी से।
हाँ। कुछ सरकार में भी जो पशु जैसे नेता भरे हुए हैं, उनका नाम देने की पहले जरूरत है, जिनको ये नहीं पता कि देश कौन सा स्वतंत्रता दिवस मना रहा है। कुछ लोग तो ये तक बोलते हैं कि बेटी बचाओ बेटी पटाओ, तो कुछ ऐसे लोग भी हैं, नाम उनको देने की जरूरत है, ठीक है ना। और दूसरी बात, जनता पे इतना खाली समय नहीं है कि वो चीतों के नाम बताएं, सारा खाली समय नेताओं के पास है। प्रधानमंत्री जी अगर एक दिन विदेश घूमने नहीं जाएंगे तो कोई बड़ी आफत नहीं आ जाएगी, चीतों का नाम बैठ के सोचते रहिए, क्योंकि नौजवान की बेरोजगारी पे तो आपको कोई चर्चा नहीं करनी। अगर आप ये कहते कि नौजवान ये बताएं कि रोजगार पे कैसे चर्चा हो, किस किस सेक्टर में रोजगार मिलने चाहिए, नौजवान नाम लिख के भेजे, तो तो नौजवान लिख के भी भेजता। अब नौजवान के पास यही खाली समय ना कि चीतों का नाम भेज के भेजे। आपके पत्रकार साथी हैं जिनको दलाल बना रखा है आपने, खरीद रखा है, जो स्विफ्ट से चला करते थे, ऑटो से चला करते थे, आज मर्सिडीज और ऑडी से चल रहे हैं, तो उन्हीं से पूछ लीजिए नाम। हमारे पास इतना नहीं है समय नाम बताने का। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।